Hallelujah, praise the Lord. प्रभु यीशु मसीह में मेरे सभी बहन भाइयों को जय मसीह की। आप सबका स्वागत है हमारे इस YouTube channel yahowa shalom TV पर। आज की इस वीडियो में हम परमेश्वर के पवित्र वचन को मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से पढ़ेंगे। आज का ये सामर्थ्य वचन परमेश्वर के दास प्रेरित ankur narula जी के द्वारा लिखा गया है और हमारा ये विश्वास है कि जब आप इस पवित्र वचन को सुनेंगे तो आप अपनी गवाही को अपने जीवन में रिसीव करेंगे। तो पूरे विश्वास के साथ पवित्र वचन को पूरा सुने। आज का सामर्थी वचन, आपको आशीषित करना परमेश्वर की योजना है। जैसा कि परमेश्वर के पवित्र वचन नीति वचन 10 अध्याय उसके 22 वचन में लिखा हुआ है, धन यहोवा की आशीष ही से मिलता है और वह उसके साथ दुख नहीं मिलाता। मेरे प्रियो, बाइबल बताती है कि परमेश्वर ने आपके साथ वाचा बांधी है। जब आप बाइबल के वचन को पढ़ते हैं तो लिखा है, तू अपने परमेश्वर यहोवा को स्मरण रखना, क्योंकि वही है जो तुझे संपत्ति प्राप्त करने की सामर्थ्य इसलिए देता है कि जो वाचा उसने तेरे पूर्वजों से शपथ खाकर बांधी थी उसको पूरा करे, जैसा आज प्रकट है। जब नीति वचन में पढ़ते हैं तो लिखा है, धन यहोवा की आशीष से ही मिलता है और वह उसके साथ दुख नहीं मिलाता। आज सबसे बड़ा कंफ्यूजन जो कलीसियाओं में है वो ये है कि धन शैतानी है, पैसा शैतानी है। लेकिन बाइबल बताती है कि रुपयों का लोभ सभी प्रकार की बुराइयों की जड़ है। पैसा शैतानी नहीं है, पैसों का लोभ शैतानी है। पैसों का लोभ होगा तो आप चोरी भी कर सकते हो, डाका भी डाल सकते हो, कब्जा भी कर सकते हो, लेकिन आप परमेश्वर को याद रखोगे तो वो आपको ताकत देगा अपनी खुद की संपत्ति लेने की, धन कमाने की। एक बार एक मसीही व्यक्ति अपने दशमांश में परमेश्वर के साथ वफादार नहीं था। कभी दे देना, कभी ना देना, उसी दशमांश से किसी की सहायता कर देना, दशमांश को किसी को दे देना, ये दशमांश नहीं है। दशमांश का मतलब परमेश्वर के भवन में। जब उसने कहा कि मैं ऐसा करता रहा, मेरी शादी हो गई, बच्चे हो गए, सब ठीक चल रहा था, कमा रहा था, खर्चा हो रहा था, लेकिन वह बोले एक घटना मेरे जीवन में घटी। मेरी पत्नी ने मेरे खिलाफ डाइवोर्स केस दायर कर दिया। उधर से मेरा फाइनेंस ढीला, इधर से डाइवोर्स केस, बच्चे, जॉब, सब कुछ मेरा डाउन चल रहा था, सब कुछ व्यर्थ हो गया। जब उसके पास जॉब नहीं थी, डाइवोर्स केस दायर हो गया, खाने के लाले पड़ गए।
उसके दोस्त भी मसीह थे। जब वो अपने दोस्तों के साथ सब कुछ शेयर करता था कि मैं दशमांश नहीं दे पा रहा हूँ, वो कहता, मेरे दोस्त भी यही बोलते थे, डोंट वरी, चिंता मत करो, परमेश्वर को पैसों से मतलब नहीं है। फिर क्या हुआ? अगर तेरे दिन खराब चल रहे हैं तो कोई बात नहीं, परमेश्वर तो दिल को देखता है। जब वो दशमांश नहीं दे रहा था तो सुधरने के बजाय उसकी स्थिति और ज़्यादा खराब हो गई। परमेश्वर इमोशनल नहीं है। जब उसे वचन मालूम हुआ, उसने फैसला किया कि मैं अपनी घटी में भी दशमांश दूंगा। उसने दशमांश देना शुरू किया। परमेश्वर ने उसकी जॉब को रिस्टोर करना शुरू कर दिया। थोड़े दिनों के बाद परमेश्वर ने सारी सिचुएशन सही कर दी। जब आप पवित्र बाइबल में देखते हैं कि उस विधवा ने एलिया के लिए रोटी बनाई तो एलिया ने कहा, अब से तेरा आटा, तेरा तेल अकाल के सम्मति तक कभी खत्म नहीं होगा। इसीलिए परमेश्वर ने कहा, सारे दशमांश भंडार में ले आओ कि मेरे भवन में भोजन वस्तु रहे। सेनाओं का यहोवा ये कहता है कि ऐसा करके मुझे परखो कि मैं आकाश के झरोखे तुम्हारे लिए खोलकर तुम्हारे ऊपर अपरंपार आशीषों की वर्षा करता हूँ कि नहीं। आमीन। प्रार्थना। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ और प्रार्थना करती हूँ कि मैं आपकी ज्योति के अंदर रहकर चलूंगी। परमेश्वर, आप मुझे अनुग्रह दें ताकि मैं हर अंधेरे के काम से दूर रहूं और प्रार्थना और उपवास में बढ़ूं और आपके कामों को करूं। प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम में हम मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन। आज के सामर्थ्य और पवित्र वचन के पढ़े और सुने जाने के द्वारा परमेश्वर आप सबको बहुतायत से आशीषित करे। सबको जय मसीह की।